नमस्कार, मैं डॉक्टर ईतू सिंह आपका अपने चैनल अर्थात में स्वागत करती हूँ। आज हम सुनेंगे लियो तॉल्स्तोय की लिखी कहानी दो गज जमीन। लियो तॉल्स्तोय का जन्म 9 सितंबर 1828 और मृत्यु 20 नवंबर 1910 में हुई थी। आप एक कुलीन रूसी परिवार में जन्मे और आपने कई महान उपन्यासों की रचना की, जिसमें अन्ना करेनिना, वॉर एंड पीस मुख्य है। आइए सुनते हैं आपकी एक प्रसिद्ध कहानी दो गज जमीन। एक बार रूस में दो बहनें रहती थीं। बड़ी बहन की शादी शहर में रहने वाले एक अमीर व्यापारी से हुई थी, जबकि छोटी बहन की शादी गांव में रहने वाले एक किसान से हुई थी। एक बार बड़ी बहन अपनी छोटी बहन से मिलने उसके गांव आई। फुर्सत के पलों में जब दोनों बहनें बतियाने बैठी तो बड़ी बहन अपनी अमीरी की शेखी बघारते हुए कहने लगी, शहर में हम बड़े ठाट से रहते हैं, बड़ा सा घर, बाग बगीचे, सुंदर नए नए फैशन के कपड़े, खाने को ढेरों नए नए स्वाद वाली वस्तुएं, तमाशे, थिएटर, घूमने की बहुत सारी जगहें। सच में बहुत आनंद आता है। मैं तो कहती हूँ हमारा जीवन तुम्हारे इस गांव के जीवन से बेहतर है। गांव में रहने वाली छोटी बहन को बड़ी बहन की बातें चुभ गई। वह भी अपने ग्रामीण जीवन की तारीफ करते हुए बोली, ये सच है कि गांव का जमीन का जीवन उतना सुंदर और स्वच्छ नहीं है जितना आपका शहर में है। हमें कहीं अधिक मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन हमारा जीवन शांत और सुरक्षित है। ज़मीन हमें हमेशा खाने को पर्याप्त दे देती है, जबकि शहर में अमीर से गरीब होने में वक्त नहीं लगता। तुम्हारे पति को जुए और शराब की लत लग सकती है, उसे कोई प्रेमिका मिल सकती है, लेकिन गांव में ऐसा कोई प्रलोभन नहीं है। मेरे पति मेहनत कश इंसान है और बुरी चीज़ों से दूर है। छोटी बहन का पति, जिसका नाम पोखम था, वहीं पास में ओसारे में लेटा हुआ था और दोनों बहनों की बातें सुन रहा था। वह अपनी पत्नी की बात सुनकर सोचने लगा कि उसकी पत्नी कुछ गलत नहीं कह रही। गांव का जीवन सचमुच शहर की तुलना में बेहतर है, लेकिन उसके पास बस एक ही कमी है और वह है ज़मीन। अगर उसके पास थोड़ी और ज़मीन होती तो उसका जीवन भी सुख और शांति से भरा होता। फिर एक दिन उसने सुना कि उसके इलाके का ज़मींदार अपनी ज़मीन किसानों को बेच रहा है। खुद उसका पड़ोसी पचास एकड़ ज़मीन का सौदा करके आया था। पखोम ने भी अपनी पत्नी से कहा, देखो हमारा पड़ोसी ज़मींदार से ज़मीन खरीद रहा है, हमें भी कुछ ज़मीन खरीदनी चाहिए। अब उसने ज़मीन के लिए पैसों का इंतज़ाम शुरू किया। कुछ पैसे अपने साले से उधार लिए, अपने बेटे को दूसरे किसानों के यहाँ काम पर लगाकर वहाँ से पेशगी रुपए लिए और 25 एकड़ ज़मीन का टुकड़ा खरीदने में कामयाब रहा, जिस पर भोजपत्रों के पेड़ों का छोटा सा झुरमुट था।
अब पखोम बहुत खुश था। इस बार उसके यहाँ भरपूर फसल हुई, जिससे उसने अपना सारा कर्जा चुका दिया। अब उसके घर में शांति और खुशी का माहौल था। लेकिन ये माहौल ज़्यादा दिन नहीं टिक सका। अक्सर पड़ोसियों की गायें उसके खेतों में आ जाती और फसलों को नुकसान पहुंचाती थी। उसने किसानों से अपने मवेशियों को रोकने के लिए कहा, लेकिन ज़्यादातर ने सुना अनसुना कर दिया। एक दिन वह जुर्माना भरने के लिए अपने दो पड़ोसियों को अदालत में खींच ले गया। नतीजा ये हुआ कि पड़ोसी नाराज हो गए। एक दिन सुबह पखोम ने पाया कि किसी नाराज पड़ोसी ने उसके प्यारे भोजपत्र के पेड़ों को काट डाला है। इस घटना ने उसे बहुत दुखी कर दिया। उसका शक अपने एक पड़ोसी साइमन पर गया और वह उसके खिलाफ अदालत में पहुंच गया, लेकिन उसके पास कोई पुख्ता सबूत नहीं था, इसलिए जजों ने साइमन को छोड़ दिया। इससे पखोम को इतना गुस्सा आया कि वह जजों को ही भला बुरा कहने लगा। कुल मिलाकर पखोम के लिए गांव में रहना काफी अप्रिय और दूभर हो गया। एक रोज एक यात्री किसान ने रात बिताने के लिए पखोम के घर में जगह मांगी। पखोम ने उसका स्वागत किया। रात्रि भोजन के दौरान किसान ने पखोम से कहा, मैं लोअर वोल्गा से आया हूँ। वहाँ बहुत अच्छी ज़मीन है और सस्ती भी। मेरे गांव के बहुत से लोग वहाँ जाकर बस गए हैं और अमीर हो गए हैं। किसान की बात सुनकर पखोम ने सोचा कि मैं यहाँ गरीबी में क्यों रहूँ, क्यों न वोल्गा में बस कर मैं भी अपनी स्थिति बेहतर कर लूँ। और उसने एक बार वोल्गा जाकर वस्तु स्थिति का पता लगाने का निश्चय किया। अगले पतझड़ में पखोम वोल्गा में था। उसके घर रुकने वाले अजनबी किसान ने जैसा बताया था वहाँ सब वैसा ही था। बहुत अच्छी और सस्ती ज़मीन थी। पखोम खुशी खुशी घर लौटा, आकर अपनी सारी ज़मीन और संपत्ति बेची और बसंत ऋतु के आते आते अपने परिवार को लेकर हमेशा के लिए वोल्गा चला गया। वोल्गा के किसानों की पंचायत ने पखोम का जोरदार स्वागत किया। जितने पैसे वह लाया था उतने में उसे पहले के मुकाबले पांच गुना अधिक जमीन मिल गई, अर्थात अब वह 125 एकड़ जमीन का मालिक बन गया था। उसने वहीं पर अपना घर बनाया, बैल खरीदे और खेती करना शुरू कर दिया। सब कुछ पहले के मुकाबले अच्छा चल रहा था, लेकिन कुछ ही समय बाद पखोम एक बार फिर से खुद को असंतुष्ट अनुभव करने लगा। बात दरअसल यह थी कि पखोम के खेत इकट्ठे नहीं थे, ये दूर दूर तक फैले हुए थे। उसे एक खेत से दूसरे खेत में जाने में कठिनाई होती थी। उसने दूसरे अमीर किसानों को देखा था जिनके खेत इकट्ठे थे और वे अपने खेतों के बीच मकान बनाकर आराम से रहते थे और खेती करते थे। उसने सोचा कि अगर मैं भी ऐसी इकट्ठी ज़मीन खरीद सकूं और उसमें अपना मकान बनाकर रह सकूं तो जीवन में चैन आए। संयोग से उसे एक किसान मिल गया जो अपनी 1200 एकड़ ज़मीन 1000 रूबल में बेचने को तैयार था। पखोम ने उस किसान से ज़मीन की बात कर ली और रुपयों का इंतजाम भी कर लिया, लेकिन इससे पहले कि सौदा हो पाता एक अजनबी व्यापारी रात बिताने के लिए पखोम के घर रुकने आ गया।
रात की बातचीत के दौरान व्यापारी ने बताया, मैं बहुत दूर बशकिर प्रदेश से आया हूँ। वहाँ के लोग बहुत ही अच्छे और मिलनसार हैं। उनके पास इतनी ज़मीनें हैं कि उन्होंने मुझे मात्र एक हज़ार रूबल में बारह हज़ार एकड़ ज़मीन बेच दी। इतनी सस्ती ज़मीन धरती पर शायद ही कहीं मिले। और ज़मीन भी कैसी, एकदम सोना उगलने वाली, उपजाऊ, जिसके बगल में नदी बहती है। व्यापारी की बात सुनकर पखोम ने सोचा कि मैं यहाँ बारह सौ एकड़ के लिए एक हज़ार रूबल क्यों दूँ, जब मुझे इतने ही पैसों में दस गुना ज़्यादा ज़मीन मिल सकती है। उसने ज़मीन का सौदा स्थगित किया और व्यापारी की बातों की सच्चाई का पता लगाने के लिए बशकिर प्रदेश जाने का निश्चय कर लिया। अपने परिवार को वहीं छोड़ और एक विश्वस्त नौकर के साथ को साथ लेकर पखोम बशकिर देश की ओर निकल पड़ा। रास्ते में पड़ने वाले एक शहर ने से उसे बशकिर निवासियों के लिए कुछ उपहार खरीदे और कुछ दिन में वहां पहुंच गया। व्यापारी ने जैसा बताया था बशकिर को उसने उससे बढ़कर ही पाया। वहां के लोग बड़े खुशमिजाज और लापरवाह किस्म के थे। उन्होंने पखोम का बड़े ही दोस्ताना ढंग से स्वागत किया। पखोम ने भी साथ लगे उपहार उन लोगों को बांटे। रात के में उन लोगों ने पखोम को एक आरामदायक तंबू में ठहराया और पूछा, आप इतनी दूर से आए हैं, बताइए हम आपके लिए क्या कर सकते हैं? पखोम ने कहा, मैं यहाँ आप लोगों से ज़मीन खरीदना चाहता हूँ। मेरे गांव की मिट्टी खराब हो गई है, अब उपजाऊ नहीं रही और ज़मीन मेरे हिसाब से बहुत कम है। बस बशकिरों ने कहा, हम आपको जितनी चाहिए उतनी ज़मीन दे देंगे, लेकिन इसके लिए हमारे सरदार की अनुमति आवश्यक होगी। वे आते ही होंगे, उनसे पूछकर हम कोई जवाब दे सकते हैं। तभी सिर पर फर की टोपी पहने एक बुजुर्ग व्यक्ति वहां पहुंचा, वही सरदार था। उसने कहा, अगर आपको ज़मीन चाहिए तो जितनी चाहिए ले सकते हैं, हमारे पास काफ़ी ज़मीन है। पखोम ने खुश होते हुए सरदार को धन्यवाद दिया और कीमत के बारे में पूछा। सरदार ने कहा, हमारी एक ही कीमत है, एक दिन का एक हज़ार रूबल। पखोम को कुछ समझ में नहीं आया। उसने पूछा, एक दिन का एक हज़ार रूबल, भला दिन का ज़मीन की कीमत से क्या ताल्लुक? सरदार ने समझाया, तुम्हारे पास वो सारी ज़मीन हो सकती है जितनी तुम एक दिन में पैदल चलकर घेर सकते हो, उसकी कीमत होगी एक हज़ार रूबल। इस अजीबोगरीब बात से हैरान पखोम से कहा, लेकिन एक दिन में तो मैं ज़मीन के बहुत बड़े टुकड़े पर घूम सकता हूँ, तो क्या वो सारी मेरी हो जाएगी? बिल्कुल, सरदार ने कहा, लेकिन शर्त ये होगी कि जहां से तुम चलना शुरू करोगे तुम्हें शाम होने से पहले उसी स्थान पर वापस आना होगा। अगर नहीं आ सके तो तुम्हारे एक हज़ार रूबल जब्त हो जाएंगे और ज़मीन भी नहीं मिलेगी। पखोम को लगा कि जैसी मुँह मांगी मुराद मिल गई। उसने तुरंत सौदे के लिए हामी भर दी और तय किया कि वह अगली सुबह ज़मीन पर घूमने के लिए निकलेगा।
उस रात पखोम सो नहीं सका। वह हिसाब लगाता रहा कि गर्मी के एक लंबे दिन वह पचास मील तो चल ही सकता है। फिर वह सोचने लगा कि इतनी बड़ी ज़मीन में कुछ खराब ज़मीन भी हो सकती है। ऐसी ज़मीन को वह बटाई पर दे देगा और अच्छी ज़मीन पर खुद खेती करेगा। खेती के लिए कितने जोड़ी बैल लगेंगे, कितने नौकर रखने होंगे, आदि सोचते हुए भोर के ठीक पहले उसकी आंख झपक गई। नींद में उसने सपना देखा। उसने देखा कि बशकिरों का सरदार तंबू के बाहर बैठा ज़ोर ज़ोर से हंस रहा है। पखोम उसके पास जाकर पूछता है, आप किस पर हंस रहे हैं? तभी पखोम को वहाँ एक व्यापारी बैठा दिखाई देता है। वह व्यापारी के पास जाकर पूछता है, आप यहाँ कब से हैं? तभी व्यापारी वोल्गा के किसान में बदल जाता है। पखोम इधर उधर देखता है तो उसे एक लाश पड़ी दिखाई देती है। वो डरते डरते उस लाश के पास जाता है तो देखता है कि ये लाश तो उसी की है, पखोम की, और उसकी आंखें खुल जाती हैं। वह तुरंत खड़ा हुआ और अपने दुस्वप्न को भूलने की कोशिश करते हुए उसने अपने नौकर और बशकिरों को जगाया और कहा, चलो चलते हैं, अब मेरी ज़मीन पर घूमने का समय हो गया है, सूरज जल्दी उगने वाला है। बशकिर लोग पखोम को लेकर एक पहाड़ी के पास गए। बुजुर्ग सरदार ने देखा और कहा, ये सारी ज़मीन हमारी है, आप इसमें से जितना बड़ा टुकड़ा चाहें उतना ले सकते हैं। फिर उसने अपनी फर की टोपी उतार कर ज़मीन पर रख दी और बोला, यह आपका निशान है, आपको यहाँ से चलना आरंभ करना है और शाम होने तक यहीं वापस आना है। जितनी ज़मीन पर आप चलेंगे वो ज़मीन आपकी होगी। याद रखिए, यदि आप सूर्यास्त तक इस जगह पर वापस नहीं लौटे तो आप सौदा खो देंगे। पखोम ने अपना पैसा टोपी में रख दिया और जैसे ही सूरज की पहली किरण दिखाई दी, पूरब दिशा की ओर चल पड़ा। उसके कंधे पर एक फावड़ा था। ज़मीन पर अपने घूमने के निशान बनाने के लिए वह चलता रहा, चलता रहा और जगह जगह पर निशान बनाता रहा। जितना जितना पखोम आगे बढ़ता जाता, ज़मीन और सुंदर और अच्छी दिखाई देती थी। पखोम ने सोचा कि अभी लौटने के लिए बहुत जल्दी है, अभी मैं और भी आगे जाकर अच्छी ज़मीन अपने लिए सुरक्षित कर सकता हूँ। और वह और तेज़ी से आगे बढ़ने लगा। सूरज सिर पर झुलसता रहा और वह पसीने से तरबतर था। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ पहाड़ी जहाँ से वह चला था, उसे मिट्टी के एक ढेले के समान छोटी दिखाई दी। वह मुड़ा ताकि ज़मीन की चौकोर भाग कर सके। भूख लगने लगी थी। उसने जल्दी जल्दी थोड़ा सा खाया और फिर चल दिया। अब उसका शरीर बुरी तरह थक चुका था, लेकिन वह आराम करने के लिए बिल्कुल नहीं सोच रहा था। अब उसे अपनी ज़मीन की तीसरी भुजा चलकर बनानी थी, लेकिन उसने देखा कि पहली दो भुजाएं वह कुछ ज़्यादा ही लंबी बन चुकी हैं। अब उसे तीसरी भुजा छोटी बनानी होगी, नहीं तो वह समय पर वापस नहीं पहुंच पाएगा। अब सूर्यास्त का समय नज़दीक आ रहा था। उसने अपनी चाल तेज कर दी। कुछ दूर तेज चलने के बाद उसने दौड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि सूर्य बड़ी तेजी से अस्ताचल की ओर जा रहा था। पखोम को घबराहट सी होने लगी और जल्दी से चौथी भुजा की ओर मुड़ा। अब उसके और शुरुआती बिंदु के बीच कम से कम पंद्रह मील की दूरी थी।
उसने तेजी से दौड़ना शुरू कर दिया सीधे पहाड़ी की ओर। अब वो बेतहाशा दौड़ रहा था। टोपी अभी भी दूर थी और वो बहुत थक गया था। उसके पैरों में बहुत दर्द हो रहा था और वे छालों और खरोंचे से भर गए थे। मुझे और जल्दी करनी चाहिए, उसने खुद से कहा। मुझे इतनी दूर नहीं जाना चाहिए था। अगर मैं समय पर नहीं पहुंचा तो मैं ज़मीन और पैसे दोनों खो दूंगा। और एक आखिरी प्रयास के रूप में उसने अपनी पूरी शक्ति दौड़ने में झोंक दी। अब उसे लगने लगा कि वह संसार कि वह समय पर नहीं पहुंचेगा। उसे इतनी दूर नहीं जाना चाहिए था। फिर भी वह पूरी शक्ति से दौड़ रहा था। वह पहाड़ी की तलहटी में पहुंच चुका था। सूरज अस्त चलगामी हो रहा था। टोपी अभी भी दिखाई नहीं दे रही थी। अब उसे रोना आने लगा। उसे लगा कि वह पूरी तरह बर्बाद हो चुका है। उसके हाथ से ज़मीन भी गई और पैसे भी। सहसा उसे बश्किरों की पुकारें सुनाई देने लगी। वे टोपी के पास खड़े होकर हाथ लहरा रहे थे और उसे प्रोत्साहित कर रहे थे। पहाड़ी की छोटी की पहाड़ी की चोटी पर सूरज अभी भी पूरी तरह से डूबा नहीं था। उसने एक बार फिर जोर लगाया। अपनी आखिरी ताकत के साथ उसने बुजुर्ग सरदार को देखा। वो हंस रहा था और वो गिर पड़ा, फिर न उठ सका। लेकिन उसका हाथ टोपी तक पहुंचने में कामयाब रहा। बश्किर लोग जोर से चिल्लाए, तुमने अच्छा किया, तुमने बहुत सारी ज़मीन जीत ली। लेकिन पखोम को कुछ भी सुनाई नहीं दिया। पखोम का नौकर दौड़ा दौड़ा आया और उसने मालिक को उठाना चाहा, लेकिन वह उठ न सका। उसके मुंह से खून निकल रहा था। वह मर चुका था। नौकर ने फावड़ा लिया और अपने मालिक के लिए कब्र खोदी। कुल दो गज ज़मीन उसके लिए काफ़ी हुई। धन्यवाद।